दोस्तों, एलर्जिक कंडीशन या डस्ट से या पोलन से, धूल से जिन लोगों को एलर्जी है, ये एक बहुत कॉमन सी कंडीशन बनती जा रही है आजकल और इसकी संख्या बढ़ रही है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको डेली एलेग्रा जैसी दवाइयाँ, मोंटेलुकास, लीवोसिट्राजिन, सिट्राजिन ऐसी दवाइयाँ डेली लेनी पड़ती है। एक दिन ऐसा आता है कि फिर ये भी काम नहीं करती या इनकी डोज बढ़ानी होती है। ऐसी सिचुएशन में अगर आप homeopathy की तरफ जाते हैं तो आपको बेटर रिजल्ट मिलेंगे और बीमारी जो दब रही थी, ठीक नहीं हो रही थी, वो ठीक होने की तरफ अग्रसर होके चलती है। इसी सीक्वेंस में आज की वीडियो है और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन होता है उसको प्रेस करिए ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। तीन बहुत खास इंपॉर्टेंट दवाइयाँ बताऊंगा homeopathy की। एक डाइल्यूशन में है, एक टैबलेट प्रिपरेशन में हो और एक पेटेंट ड्रॉप मेथड है। हालांकि हम homeopathy में सिम्टोमेटिकली सिलेक्शन की तरफ चलते हैं, लेकिन पेशेंट को त्वरित राहत भी चाहिए, एकदम से राहत भी चाहिए और उसकी जो कंडीशन है वो भी ठीक हो। इस तरीके से एक लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है जो मैंने बनाया है, जो बहुत अच्छे से तीन दवाइयाँ इसमें मैंने बताई हैं जो काम करती है। पेशेंट की हेल्प के लिए वीडियो है, प्रमोशनल वीडियो मैं नहीं बनाता हूं, ये मैं पहले बोल दे रहा हूं। आज तक मैंने कोई प्रमोशनल वीडियो बनाया भी नहीं और बनाऊंगा भी नहीं। केवल पेशेंट की हेल्प के लिए और एक जन स्वास्थ्य के लिए homeopathy को कैसे यूज कर सकते हैं, वही चैनल का ध्येय है। पेड कंसल्टेशन बंद कर दी है, उसमें बहुत सारे फ्रॉड हो रहे थे, लोग ऐसे ही उल्टे सीधे नंबर शेयर करके बोल रहे थे मेरे से बात हो जाएगी और पैसे एक दो लोगों से लिए। मेल आईडी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, केवल मेल आईडी पे आप मेल करके अपनी प्रॉब्लम लिख सकते हैं। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, डस्ट से एलर्जी, पोलन, परागकण जिनको बोलते हैं, या एनवायरनमेंट जब चेंज होता है, मौसम जब चेंज होता है, उस चेंज वाले मौसम में कुछ नई चीजें आती हैं। एक डस्ट का माहौल बनता है हमेशा जब मौसम चेंज होता है। दूसरा, कुछ नए फूल पत्ती ऐसे निकलते हैं। ऐसे बहुत सारे लोगों को एलर्जी रहती है जिससे उनको पूरा दिन छींकें चलती रहती हैं, आंखों से पानी टपकता रहता है, नाक से पानी निकलता रहता है, सफोकेशन फील होती है, छाती में दबाव महसूस होता है, ऐसा लगता है कि जैसे सांस लेने में तकलीफ होगी और अच्छे से सांस आ भी पाएगा नहीं आ पाएगा। कुछ लोगों को लेटने से तकलीफ बढ़ जाती है, अस्थमा जैसी कंडीशन बन जाती है, लेटने से सांस लेने में दिक्कत होती है। ऐसे सभी लोगों को भी ये दवाइयां काम करती है जो मैं आपको बताने वाला हूं।
कारण इसका एलर्जिक रिएक्शन ही होता है। हमारी बॉडी एक हाइपर सेंसिटिव रिएक्शन, एक्शन का रिएक्शन जनरेट करती है जब भी हम किसी ऐसे एलर्जन के संपर्क में आते हैं जिसको हमारी बॉडी एक्सेप्ट नहीं करती है, चाहे वो हमारे इनहेल करके सांस के थ्रू अंदर गया है या हमने उसको खाया है या उसके कॉन्टेक्ट में आए हम डायरेक्ट। जैसे ही हम उसको हमारे बॉडी के साथ में वो मैच होगा, हमारी बॉडी उसको एक रिएक्शन के तरीके से उस पर एक हाइपर सेंसिटिव रिएक्शन दिखाएगी, जिससे इन्फ्लामेशन जनरेट होगी और छींके आना, आंखें लाल हो जाना, आंखों से पानी टपकना, सर दर्द होना, किसी को स्किन की प्रॉब्लम भी हो जाती है। लेकिन हम आज रेस्पिरेटरी श्वसन तंत्र से रिलेटेड समस्याओं की बात कर रहे हैं। इन सभी सिचुएशन में हमें तीन homeopathic medicine का हम यूज करेंगे। पहली डाइल्यूशन की रेमेडी है, एक रेमेडी का नाम है Justicia adhatoda या Justicia adhatoda, इस, इस टाइप से भी हम उसको जानते हैं। इंडियन हर्ब है और सिंघी के नाम से इसको जानते हैं। बहुत अच्छी दवाई है। डस्ट से एलर्जी की, पोलन से एलर्जी की, डस्ट पोलन के संपर्क में आने से अगर सांस लेने में तकलीफ हो, छींक बढ़ जाए, नाक बंद हो जाए, नाक ऐसा लगे जैसे कुछ ऑब्स्ट्रक्ट हो गया हो, नाक में कुछ रख दिया हो किसी ने, कांस्टेंट लगातार स्नीजिंग चलती रहे, लगातार छींकें आती रहे, लॉस ऑफ स्मेल हो जाए, सूंघ सूंघ ना आए, स्मेल ना आए किसी को, इस सब सिचुएशन में, सभी सिचुएशन में ये मेडिसिन जो है जस्टिसिया को हमें यूज करना है। इसकी थर्टी पोटेंसी आपको लेनी है और थर्टी पोटेंसी की दो बूंदे सुबह और दो बूंदे शाम को हमें लगातार कुछ दिन तक यूज करनी है। बड़े छोटों सभी को दो बूंदे दी जा सकती है। बहुत छोटा बच्चा है कोई चार पाँच छह साल का है तो उसको एक एक ड्रॉप दे सकते हैं, एक ड्रॉप सुबह एक ड्रॉप शाम को। ऐसे हम जस्टिसिया को यूज करेंगे। दूसरा एक बहुत अच्छा पेटेंट प्रिपरेशन है, ये है omeo allergy की टैबलेट आती है और बीजेन की है, ये बीजेन कंपनी की। इसमें भी ऐसे बायोकेमिक सोल्ट हैं कई सारे जो पेशेंट को रिलीफ प्रोवाइड करते हैं। इसमें काली मूर है, नेट्रमूर, फेरमफोस, इसके अलावा बैप्टीशिया टिंक्टोरा है जो फीवरिश कंडीशन में भी रिलीफ प्रोवाइड करता है। अगर किसी को बुखार जैसा लगता है, बदन दर्द की महसूस देती है। सेबाडिला है इसमें। सेबाडिला सुबह सुबह छींक के लिए है और जिनको सुगंध से छींकें आती हैं, सुगंध अगर कुछ भी आ जाएगी तो छींकें आनी स्टार्ट हो जाएगी, उनके लिए बहुत अच्छी दवाई है। इसमें जेलसीमियम है, नाक से पानी आना, लगातार सर दर्द महसूस देना। यूपेटोरियम पर्फ है, ये भी वही बुखार की भी में भी काम करती है फीवरिश कंडीशन में। और दूसरा अगर आ, किसी को बॉडी पेन भी रहता है तो उसकी भी बहुत अच्छी रेमेडी है। कोस्टिकम है इसमें, जुकाम, कॉन्स्ट्रिक्शन, छाती में ऑपरेशन फील होना, इन सब पे ये रेमेडी काम करती है। काली सल्फ, काली मूर, फेरमफोस, नेट्रमूर, ये सब बायोकेमिक रेमेडी है जो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ साथ, इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने के साथ साथ तत्काल राहत भी देती है और पेशेंट बहुत अच्छा फील करता है। जहां तक इसके डोज की बात करते हैं हम, तो इसके जो अगर कोई बड़ा पेशेंट है जिसकी एज थोड़ी ज़्यादा है, उसको समझिए कि आप चार टैबलेट सुबह, चार दोपहर, चार शाम। बच्चा है बारह साल से कम है तो दो दो गोली दिन में तीन बार, ये गोली टैबलेट का प्रिपरेशन है। इस तरीके से हम इसको यूज करेंगे। तीसरी जो दवाई है वो भी प्रिपरेशन ही है, टैबलेट में नहीं है, वो ड्रॉप में ड्रॉप में है। ये है Aller N, New Life company का एलर एन है। इसको भी, इनको ऑफनली मैं प्रिस्क्राइब करता हूँ, खासकर जो नए हैं जिनको अभी अभी एलर्जी हुई है, अगर उन लोगों को आप देंगे इन दवाइयों को, तीनों दवाइयों को, तो बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा। और पुराने लोगों को थोड़ा टाइम लगता है ये ठीक होने में। इसमें भी बहुत अच्छी रेमेडी है, अमोनियम म्यूरेटिकम है, आर्सेनिक आयोडेटम है, यूकेलिप्टस ग्लोबुलस है, नेट्रम आर्सेनिकम है, सेबाडिला इसमें भी है, सेंगुनेरिया नाइट्रिकम है। सेंगुनेरिया नाइट्रिकम भी बहुत अच्छी दवाई है अगर किसी को नाक में मांस बढ़ जाता है, क्योंकि वो भी एलर्जिक रिएक्शन ही रहता है। टेक्यूरियम मैरम वेरम है, टीएमवी, ये भी बहुत अच्छी दवाई है जो नाक में मांस बढ़ जाना, ऑब्स्ट्रक्शन होना नाक में, उन सब में बहुत अच्छा रिलीफ प्रोवाइड करती है। और allium cepa, allium cepa dust, pollen, धूल, इन सबसे एलर्जी किसी को होती है, छींकें आती हैं लगातार, पानी निकलता है आंखों से, नाक से, उसमें बहुत अच्छा काम करती है। इसकी इसकी डोज क्या रहेगी? इन दोनों दवा के साथ में इसकी दस दस बूंदे, दस बूंद सुबह, दस दोपहर, दस शाम, ऐसे लेंगे। छोटे बच्चों को पांच पांच बूंदे दिन में तीन बार दे सकते हैं। इस तरीके से Justicia एलर्जी टैबलेट बीजेन की ओमियो करके जो आती हैं, और दूसरा एलरन, इन तीन दवाइयों को लगातार कुछ दिन तक चलाएंगे तो allergy, nasal allergy, respiratory allergy ठीक होती चल जाएगी धीरे धीरे, कुछ दिन बाद हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी और वापस भी नहीं आती। ये था आज का video allergic rhinitis, allergic situation में हम homeopathy का लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या रख सकते हैं। Thank you.